समस्कार दोस्तों आज आपका यूट्यूब इंडेट में आपका हाड़ी स्वाकत है आज हम आपको जानकारी देंजा रहे हैं CT8 CT8 2021 के लिए नोटिफिकेशन है आज हम आपको बता रहे हैं CT8 साल में दो बार लिया जाता है जून के अलावा दिसंबर में इसकी प्रिक्षा होती है अभी तक आफ लाइन प्रिक्षा आयोजीत की जाती थी CT8 नोटिफिकेशन के इन दिस इच्छे प्रिक्षा 2021 के लिए विजन प्रिक्रिया की सुरुआत जल्द हो सकती है मीडिया रिपोर्ट की माने तो आज 23 अगस्त से 25 अगस्त तक CT8 2021 जून एक्जाम के लिए नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है नोटिफिकेशन जारी होने के बाद केंडिडेट्स पर जाकर अप्लाई कर सकेंगे हाल ही में CT8 प्रिक्षा को लेकर नोटिस जारी किया गया है इसने बताया गया था कि अगले सेशन की लिखित प्रिक्षा दिसंबर 2021 या जनवी 2022 में आजजित होगी टीटी साल में दो बार लिया जाता है जून के अलावा दिसंबर में इसके प्रिक्षा होती है आफ लाइन प्रिक्षा जाती है लेकिन करूना संक्मथ के कारां बोड ने आल लाइन के प्रिक्षा लेने का निरिणा लिया है एक बास इस बार ने प्रिक्षा पै्टर्ण में बदलाव भी किया है बोर्ड दौरा सीटीटीट के स्लेबस में भी बदलाव किया गया है इस बार से तथ्यात्मक जगह क्रिटिकल सरकेंग प्रॉब्लम्स सेविंग सर्ज जाने हैं कॉंसलेंट में समझ समझ और एप्लिकेशन से प्रस्ट पूछे जाएंगे इसके लिए जल्द ही ब्लू स्टेरिजी जारी किया जाएगा मीदवार नोटिफिकेशन में सभी जानकारियां बचकर ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे जो उमीदवार कक्षा में कक्षा एक से पांच तक पढ़ाने के लिए कक्षक बनना चाहते हैं प्रताना चाहते हैं उन्हें पेपर एक देना होगा बाकी कक्षा चैसे आठ तक के सिक्षक बनने के लिए उमीदवारों को पेपर दो पास करना होगा निवीदन करते समय उमीदवारों को अपनी अपनी टेगरी के अनुसार एप्लिकेशन स्वीस में जमा करनी होगी तो फ्रेंड्स यदि आपको मेरा यूट्यूब चैनल इंडेव डेट पसंद आया हो तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करें फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ जैहिन जै भारत